ज्योग्राफी सब्जेक्ट के 2000 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये हमारा दूसरा लेक्चर है। पिछले लेक्चर में जहां पर हमने ख़त्म किया था उसी के आगे आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का अपना पहला प्रश्न है, भारतीय मानक समय कितने डिग्री का पर है? तो भारतीय मानक समय साढ़े बयासी डिग्री यानी बयासी सही एक बटे दो डिग्री पूर्वी देशांतर को भारतीय मानक समय कहा जाता है। ये कहाँ से होकर गुजरती है? ये इलाहाबाद के मिर्ज़ापुर से होकर गुजरती है। तो ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार-बार आपकी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। ये हम इस लेक्चर में ऐसे प्रश्न कर रहे हैं जो अनेकों परीक्षाओं में अनेकों बार पूछे गए हैं। अगर आप इसको पढ़ लेते हैं तो पूरी ज्योग्राफी आपको रट जाएगी। तो भारतीय मानक समय याद रखिएगा, साढ़े बयासी डिग्री यानी बयासी सही एक बटे दो डिग्री पूर्वी देशांतर, पूर्वी देशांतर को जरूर याद रखिएगा। बयास साढ़े बयासी डिग्री यानी कि बयासी सही एक बटे दो डिग्री पूर्वी देशांतर, जिसको हम लोग भारतीय मानक समय भी कहते हैं, ये कितने राज्यों से होकर जाती है? तो ये पांच राज्यों से होकर जाती है और इन पांचों राज्यों का क्रम आप याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। पांच राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, उसके नीचे मध्य प्रदेश, उसके उसके नीचे आंध्र प्रदेश, उसके नीचे छत्तीसगढ़ और उसके नीचे उड़ीसा। ये पांच राज्यों का क्रम आप याद रखिएगा। भारतीय मानक समय तथा ग्रीनविच समय के बीच में कितना अंतर है? तो भारतीय मानक समय और ग्रीनविच समय के बीच में साढ़े पाँच घंटे का अंतर है और हमारा जो भारतीय मानक समय है वो ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है। ये आगे पीछे वाला भी क्रम याद रखिएगा, ये आपके परीक्षा में पूछा जा चुका है। भारत में राज्यों की कुल संख्या है तो भारत में कुल उनतीस राज्य हैं। कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? कुल सात हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये अब चेंज होके आठ हो चुका है, ठीक है, इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा वर्तमान डाटा के हिसाब से। सर्वाधिक राज्यों की सीमा को छूने वाला राज्य कौन सा है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जो सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ अपना बॉर्डर बनाता है? तो वो हमारा प्यारा उत्तर प्रदेश है, जो कि आठ राज्यों के साथ अपना बॉर्डर बनाता है। समुद्री तट से लगे हुए कुल कितने राज्य हैं? तो समुद्री तट यानी समुद्री सीमा बनाने वाले जो राज्य हैं वो नौ हैं और इनका नाम भी आप याद रखिएगा। तो नौ राज्य हमारे जो हैं ऐसे हैं जो समुद्री सीमा बनाते हैं। तो कौन-कौन से राज्य हैं? अगर हम लोग इस प्रकार ऊपर से नीचे जाने का क्रम हम लोग ध्यान दें तो यहाँ पर अरब सागर में सबसे पहले आपको गुजरात मिलेगा, गुजरात के नीचे आप जाएंगे महाराष्ट्र मिलेगा, महाराष्ट्र के जस्ट नीचे जाएंगे तो गोवा मिलेगा, गोवा के नीचे जाएंगे कर्नाटक मिलेगा और यहाँ कोने में आपको केरल मिलेगा। सबसे नीचे यहाँ पर क्या मिलेगा? तमिलनाडु मिलेगा। तमिलनाडु के ऊपर जाएंगे तो आंध्र प्रदेश मिलेगा, आंध्र प्रदेश के ऊपर जाएंगे तो उड़ीसा मिलेगा और उड़ीसा के ऊपर निकल जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? बंगाल मिलेगा। तो कुल मिला के ये नौ राज्य हमारे समुद्री सीमा बनाते हैं। इसमें से कितने राज्य इस तरफ यानी अरब सागर में हैं, कितने राज्य इस तरफ यानी कि आपके बंगाल खाड़ी में हैं और कितने राज्य आपके हिंद महासागर में हैं, इन सारे क्रम को भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हिमालय को छूने वाले राज्यों की संख्या कितनी है, यानी हिमालय के साथ कितने राज्य अपना बॉर्डर बनाते हैं, तो यानी हिमालय की सीमा के ऊपर वाले जो हमारे उत्तर में जितने राज्य हैं वो हिमालय के साथ बॉर्डर बनाएंगे, उन राज्यों की संख्या कितनी है, उन राज्यों की संख्या हमारी दस है। भारत की प्रादेशिक जल सीमा कितनी है, तो यानी कि समुद्र में हम लोग कितने दूर तक जा सकते हैं, कितने दूर तक हमारा बॉर्डर है, तो हमारा बारह समुद्री मील का बॉर्डर है। तो भारत की प्रादेशिक सीमा यानी कि जो जल सीमा है वो बारह समुद्री मील है। और एक समुद्री मील किसके बराबर होता है, एक समुद्री मील जो होता है one point eight five two, one point eight five two kilometre के बराबर होता है। भारत के मध्य से गुजरने वाली रेखा कौन सी है, तो भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। यहाँ पर नाम नहीं लिखे गए हैं, लेकिन आप नाम भी याद रखिएगा कि कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है। ये आपका होमवर्क है, इसको आप लिख लीजिएगा अपनी कॉपी पर और याद भी कर लीजिएगा कि भारत के मध्य से गुजरने वाली रेखा कर्क रेखा है और ये कितने राज्यों से होकर जाती है। आगे बढ़ते हैं, सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है, तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सबसे ज़्यादा सिटी हैं, शहर हैं, तो वो हमारा गोवा है। न्यूनतम नगरीकृत राज्य कौन सा है, तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सबसे कम शहर हैं। ये सबसे कम शहर का मतलब इसको उल्टा भी बोल सकते हैं आप, सबसे ज़्यादा गांव किस राज्य में है, तो सबसे ज़्यादा गांव हमारे हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, यहाँ पर जनसंख्या की बात नहीं हो रही, यहाँ पर परसेंटेज की बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं, सर्वाधिक वनाच्छादित राज्य कौन सा है, तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा वन यानी जंगल आपके मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। न्यूनतम वनाच्छादित राज्य कौन सा है, तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सबसे कम वन पाए जाते हैं, उसका नाम है हरियाणा, दिल्ली के बगल में। सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पर होती है, तो भारत में, भारत में क्या पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा वर्षा हमारा मासिनराम में होती है। ये कहाँ पर है, हमारे मेघालय राज्य में है। और कितने सेंटीमीटर की वर्षा होती है, एक हज़ार एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर की वर्षा होती है। तो एक हज़ार एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर की वर्षा मासिनराम में होती है, जो कि मेघालय में है। यहाँ संसार की भी सबसे ज़्यादा वर्षा वाला क्षेत्र है और भारत का भी ये सबसे ज़्यादा वर्षा वाला क्षेत्र है। अब न्यूनतम वर्षा कहाँ पर होती है, तो ये भारत की बात कर रहा है, ये विश्व की बात नहीं कर रहा है। तो भारत में न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है, हमारे लेह में होती है। लेह को शुष्क मरुस्थल भी कहा जाता है। और लेह कहाँ पर है, अब तो ये अलग राज्य बन गया है, कश्मीरी मत याद रखिएगा, लेह ले लद्दाख में ही है। आगे बढ़ते हैं, सबसे प्राचीन पर्वत कौन सा है, तो सबसे जो प्राचीन पर्वत है, एक मिनट, हाँ, सबसे प्राचीन पर्वत कौन सा है, तो भारत में सबसे प्राचीन पर्वत अरावली पर्वत है। ये कहाँ पर है, राजस्थान में है। और आपसे ये भी पूछा जाता है कि अरावली पर्वत का निर्माण किस युग में हुआ है, तो अरावली पर्वत का निर्माण प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है। तो प्री कैम्ब्रियन युग में अरावली पर्वत का निर्माण हुआ है, जो कि राजस्थान राज्य में है। और यह भारत का सबसे प्राचीन पर्वत है। यहाँ पर एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जा सकता है कि दिल्ली में जो राष्ट्रपति भवन है वो किस पर्वत पर बनाया गया है, तो दिल्ली में राष्ट्रपति भवन इसी अरावली पर्वत पर ही बनाया गया है।
आगे बढ़ते हैं। सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? तो भारत में सबसे नवीन पर्वत जो है वो भारत का सबसे बड़ा पर्वत है। उसका नाम क्या है? हिमालय पर्वत है। और ये किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? तो ये बलित पर्वत का उदाहरण है। ये तीनों क्वेश्चन आपसे इंपॉर्टेंट हैं। सबसे नवीन पर्वत हिमालय, सबसे ऊंचा पर्वत भारत का हिमालय। हिमालय पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? तो बलित पर्वत का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं। भारत का सर्वाधिक पूर्वी भाग कौन सा है? यानी सबसे पूरब में कौन सा राज्य है? सबसे पूरब में हमारा अरुणाचल प्रदेश है। इसको, इसका जो पुराना नाम था उसको हम लोग नेफा कहते हैं। और नेफा का मतलब क्या होता है? North east frontier agency. तो ये याद याद रखिएगा, किसी प्रश्न में ये पूछा गया है कि अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम क्या है? नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, जिसको हम लोग शॉर्टकट में नेफा कहते हैं। और ये तो आपको पता ही होगा कि अरुणाचल प्रदेश भारत के सबसे ज़्यादा पूरब में है, यानी यहाँ पर स्थित है। तो हम लोग छोटे-छोटे वीडियो बनाते हैं। आज के लिए बस हम लोग इतने ही प्रश्न रखते हैं। इसके आगे हम लोग भारत के भूगोल को विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। चैनल के साथ बने रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो सीरीज के माध्यम से आपको पूरी ज्योग्राफी रटा दी जाएगी। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में।